दोस्तों, अगर आप Uppcltg2 भर्ती की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो दोस्तों आपके लिए गुड न्यूज़ है और मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि जो भर्तियां आने वाली हैं कब तक आएंगी, कितनी भर्ती आने वाली है और Uppcl में ट्रिपल सी ज़रूरी है कि नहीं ज़रूरी है, आने वाले समय में क्या रोल रहने वाला है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना इस तरह से अपडेट पाने के लिए। दोस्तों जब भी vacancy जाती है, आउट होती हैं या फिर आने वाली होती हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल पर आपको बताया जाता है। तो अगर इस तरह से अप अपग्रेड रहना चाहते हैं, अपडेट रहना चाहते हैं डेली, तो दोस्तों लेटेस्ट भर्ती के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं बात करता हूँ यहाँ पर Uppcl tg2 में भर्ती कब तक आएगी, कितनी भर्ती आएंगी और Uppcl में ट्रिपल सी ज़रूरी है कि नहीं है। तो फिलहाल दोस्तों मैं सबसे पहले बताता हूँ कि Uppcl में ट्रिपल सी ज़रूरी है कि नहीं है। इसके बाद मैं बता, तुरंत इसके बाद बता रहा हूँ कि भर्ती कब तक आएगी और कितनी भर्ती आएगी। दोस्तों आपको पता है कि उत्तर प्रदेश में जितनी भी भर्तियां हैं, लगभग सारी की सारी भर्तियां दोस्तों, अगर आप उस पद पर जाते हैं तो आपको वहाँ पे ऑनलाइन वर्क करना पड़ता है। इतनी छोटी छोटी पोस्ट क्यों ना हो दोस्तों, लेकिन उसमें आपको ऑनलाइन वर्क करना पड़ता है, जिससे दोस्तों कि आपको कंप्यूटर का ज्ञान होना, कंप्यूटर का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। जिसके मद्देनज़र देखते हुए दोस्तों सरकार ने जितनी जितने भी विभाग हैं सभी में कंप्यूटर को कंपलसरी कर दिया है। तो जिससे दोस्तों आपको ये पहले से, बहुत लोग ऐसे होते हैं कि भर्ती मतलब होने के बाद, ज्वाइन करने के बाद उनको कोचिंग करना होता है, उनको ट्यूशन करना होता है कंप्यूटर कोर्स के लिए। तो दोस्तों इससे पहले ही आप लोग क्यों ना ट्रिपल सी करके या फिर आप लोग कोचिंग वगैरह करके इसकी नॉलेज पूरी ले सकते हैं, जिससे कि आपको भर्ती में ज्वाइनिंग करने के बाद आपको प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों ये ये जितनी भर्तियाँ होती हैं सभी में ट्रिपल सी को अलाउड किया गया है उत्तर प्रदेश में। जैसे मान लो आप यूपी ट्रिपल सी देख लो, लेखपाल हो गया, चकबंदी लेखपाल हो गया, बीडीओ हो गया, अभी जो भर्ती आने वाली है बोरिंग टेक्नीशियन जो टेक्निकल है आईटीआई बेस्ड पे, उसके लिए भी ट्रिपल सी को अलाउड कर दिया गया है। तो दोस्तों ये मैं दावे के साथ कहता हूँ कि आने वाले समय में, आने वाले टाइम में Uppcl में भी ट्रिपल सी को ज़रूरी कर देगा। हालांकि अभी तक ऐसी कोई सूचना निकल कर नहीं आई है, लेकिन दोस्तों ये मैं दावे के साथ कहता हूँ कि आने वाले टाइम में ट्रिपल सी ज़रूरी ट्रिपल सी ज़रूरी कर देगा। तो दोस्तों मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिन जिन लोगों ने अभी तक ट्रिपल सी नहीं किया है तो आप लोग ट्रिपल सी का ट्रिपल सी का फॉर्म फिल कर दीजिए। और ये हर महीने मंथली साइकिल में इसकी exam होती है, आप लोग exam दे करके इसमें A B C D grade मिलता है, आप लोग ये ले सकते हैं। किसी भी ग्रेड में आप पास होते हैं आपको जो है उसकी वैल्यू इतनी होती है। ठीक है दोस्तों, अब मैं बात करता हूँ कि vacancy कितनी आने वाली है और कब तक आने वाली है। तो दोस्तों जहाँ तक मेरा मानना है कि अभी अभी 608 जो पद जो पद vacancy आई थी, तो दोस्तों उसको उसका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। और बाकी जितनी पेंडिंग परीक्षाएं थी, पेंडिंग exam थे, वो सब कुछ करा लिए गए हैं। दोस्तों अब रिजल्ट भी जारी कर दिया गया है। बाकी अभी डी बी भी जो है और साथ में जो फॉर्मेलिटीज़ बचे हैं वो सब हो रहा है दोस्तों। तो ये सब होने के बाद अभी कुछ दिन पहले दोस्तों एक डायरेक्टर की पोस्ट भी आई थी जो कि इंजीनियरिंग के लिए था, इंजीनियरिंग मतलब बीटेक वीटेक वालों के लिए था। तो अगर आप लोगों ने बीटेक किया होगा तो इसमें जो है आपके लिए बेनिफिट हुआ होगा। फिलहाल दोस्तों पता है कि मेरे सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर जितने भी हैं सारे आईटीआई वाले इसमें हैं और आईटीआई के साथ दोस्तों कुछ वन डे exam के प्रिपरेशन करने वाले यूपी ट्रिपल एस सी वाले हैं और डिप्लोमा वाले भी हैं। तो मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ दोस्तों। यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ कि जो भर्ती आने वाली दोस्तों ये सितंबर मंथ में, सितंबर मंथ में दोस्तों ये भर्ती नहीं आएगी, अक्टूबर के लास्ट तक दोस्तों, अक्टूबर के लास्ट तक जो है ये भर्ती आने वाली है। जेई की भर्ती दोस्तों एक सौ इक्यानवे पदों पर जो जेई की भर्ती आने वाली थी वो भी भर्ती आने वाली है अक्टूबर के लास्ट तक। और दोस्तों टी जी टू में और U P R B N L, ठीक है, U P R B N L में भी भर्ती कुछ ना कुछ आने वाली है। तो यह भी मान के चलिए कि यहाँ पर कम से कम जो है चौदह सौ इक्यानवे पदों पर जो है, चौदह सौ इक्यानवे पदों पर जो है ये वैकेंसीज आउट होने वाली हैं। तो आप लोग जो है, आपको, आप लोग का इंतज़ार जो है जो ख़त्म होगा अक्टूबर के लास्ट तक ये वैकेंसी श्योर हंड्रेड परसेंट आने वाली है। तो जिन लोगों ने अफवाह उड़ाया कि नहीं अभी तक कोई ये प्राइवेट हो चुका है नहीं आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये वैकेंसीज आउट होने वाली है अक्टूबर, हमने बताया अक्टूबर के लास्ट तक। इलेक्शन को देखते हुए सरकार ने जो है जितने विभाग हैं सभी विभागों में कुछ न कुछ भर्तियां निकाल रही, निकाली हैं। अभी आप देख सकते हैं कि असिस्टेंट टीचर के लिए भी कुछ न कुछ भर्तियाँ आ रही हैं। इसके बाद D P triple S C लेखपाल के लिए वैकेंसी आ रही है। तो ऐसे देख सकते हैं दोस्तों जितने भी विभाग हैं सभी विभाग में कुछ न कुछ भर्तियाँ आ रही हैं। तो दोस्तों अगर आप इंतज़ार कर रहे हैं तो आपके लिए इंतज़ार घड़ी खत्म हो गई है। दोस्तों अक्टूबर तक आप लोग इंतज़ार कीजिए, अक्टूबर तक नई भर्तियाँ आने वाली हैं। आपको जो है आ, आप अपनी प्रिपरेशन करते रहिए। दोस्तों यहाँ पर चौदह सौ इक्यानवे से अधिक पदों पर भर्ती आने की संभावना जताई गई है। तो दोस्तों इस तरह से अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल Pankaj Edutech को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं पल पल की अपडेट के लिए। जब भी दोस्तों इन फ्यूचर vacancy आती है तो मैं आपको अपने चैनल पर सबसे पहले दिखाता हूँ। ठीक है, मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।